क्रूजर बाइक और अगर हम कैफ़े रेसर की बात करें तो ये दो बाइक्स जो आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, ये मोस्ट वांटेड और मोस्ट फेवरेट बाइक्स हैं आजकल ऑडियंस में, जो क्राउड पसंद करते हैं बाइक्स को लेना, सुपर बाइक्स को लेना। उसमें रॉयल इनफील्ड का नाम वापस से जो है लोगों के जमां पर है। और जैसे एक टाइम था हम लोग देखते थे रोड पे रॉयल इनफील्ड की बाइक्स का दबदबा, वापस से वही चीज़ें आ रही है, क्योंकि रॉयल इनफील्ड ने जो अपना पूरा कारवां है वो बदल दिया है और मॉडर्न बाइक्स को लेकर के आए हैं। हालांकि ये बाइक बिल्कुल नई नहीं है, अगर हम Interceptor 650 की बात करें तो पाँच साल पहले ये लॉन्च हुई थी। Super Meteor 650 जो है वो रिसेंटली लॉन्च हुई है, लेकिन ये दोनों बाइक्स जो है ये मोस्ट फेवरेट और काफी हॉट सेलिंग बाइक्स हैं। इनकी अगर हम बुकिंग्स की बात करें तो बुकिंग भी बहुत जबरदस्त चल रही है, तीन तीन छह छह महीने की बुकिंग्स है। रॉयल इनफील्ड अगर Interceptor 650 का वीडियो आपने ऑलरेडी देख लिया, एक वॉक अराउंड वीडियो हमने बनाया है इसका, जिसमें हमने आपको इन्फॉर्मेशन दी about the specifications and features. दूसरा हमने इसका एक ड्राइव रिव्यू किया, अपना एक्सपीरियंस शेयर किया, जिसमें कि ये बाइक चलने में कैसे। आज एक थोड़ा और डिफरेंट तरीके का वीडियो आपके लिए लेके आए हैं, जिसमें हम बात करेंगे इन दोनों बाइक्स के बारे में। साथ हेड टू हेड खड़ी है ये दोनों, टक्कर की बाइक्स हैं। टक्कर की इसलिए, हालांकि साइज वाइज आप देखेंगे और सेगमेंट वाइज देखेंगे तो डिफरेंस जरूर है। एक आपको क्रूजर बाइक है, प्रॉपर क्रूजर बाइक है, और एक जो है वो कैफे रेसर है। लेकिन इंजन की स्पेसिफिकेशंस बात करें तो 650 सीसी का इंजन आता है, लेकिन उसमें भी एक कैच है, हम आपको बाद में बताएंगे। और हमारे साथ ओनर जुड़े हैं Super Meteor 650 के Gurdeep Singh ji.
Thank you ji.
Welcome to the channel sir. दूसरी चीज के सर को आपने ऑलरेडी हमारे चैनल पे देखा था, हैरियर ओन करते हैं और उसका ओनरशिप रिव्यू आपने काफी पसंद किया था। अब दोबारा हमारे चैनल पे आए हैं सर, और इस बार इन्होंने ली है बिल्कुल brand new Super Meteor 650। और जो मैंने कैच की बात की वो हम Gurdeep Singh ji से ही जानेंगे कि क्या कैच है, दोनों इंजन सेम होने के बावजूद भी कैसे अलग है। सर सबसे पहले बात करते हैं Super Meteor 650 की जो आपने ली है, वेटिंग कितनी करनी पड़ी बाइक?
जी। देखो सर, पहले तो वेटिंग इसकी चल रही है जी अभी आज की डेट के हिसाब से छः महीना कम से कम, मिनिमम सिक्स मंथ्स।
हम्म।
और उसमें भी आप देखेंगे जब स्टार्ट हुई थी तो दो महीना तीन महीने से स्टार्ट हुई थी and it's going on increasing and increasing. Demand बढ़ रही है, बाइक लॉन्च हुई है, लोग शायद जो थोड़ा सोच के लेना चाह रहे थे वो अब बुकिंग डाल रहे हैं because they want to see कि ऑन रोड के बाद में क्या रिव्यूज आ रहे हैं। तो since most of the reviews are good, so now people are going more and more for this. और जो कॉस्ट की बात है, इसके तीन मॉडल्स आते हैं, आपको पता है।
हम्म।
तो ये one of the top model आता है जिसमें दो ऑप्शंस आते हैं, या तो रेड और ये celestial blue.
ये सेलेस्टियल है। Hmm.
So celestial is the top one. On road Delhi जो मुझे पड़ा है it's around four forty five plus उसके ऊपर में फिर ये जो मैंडेटरी एसेसरीज हैं तो करीब दस साढ़े दस हज़ार की एसेसरीज पड़ जाती हैं यूजुअली।
एक्सेसरीज है,
इसमें तो ये बेसिक तो आपको मिलेंगी ही। टॉप मॉडल में आपको विंडशील्ड आ जाता है, टूरिंग सीट आ जाता है, बैक रेस्ट।
That is by default. ये लेग गार्ड और नीचे sun guard एंड दिस ब्रॉडर.
इंजन कवर जो बेसिकली। अच्छा, ये भी एक्सेसरी का ही पार्ट है।
यूजुअली आपको ये वाले मिलते हैं, बट जब आपको क्रूजिंग पे जाना है ना तो ये दिस गिव्स यू मोर।
अच्छा,
मैं चाह रहा था पहले एस्ट्रल ब्लैक में या इंटरस्टेलर वर्जन्स में जाने के लिए, मोर और लेस मेरा इंटरस्टेलर ग्रे बहुत अच्छा है, वो भी डुअल शेड में है।
उसका काफ़ी अच्छा लुक आता है ब्लैक वाले। हाँ
शायद मैं उस पर जाता अगर मुझे touring सीट का एज एन एसेसरी भी ऑप्शन मिल गया होता।
ठीक है,
The only problem was even उसका main riding seat is okay, जो पिलियन सीट है ना वो लुक की वजह से बहुत अच्छी लगती है, गिव्स यू वेरी ग्रेट लुक, बट वो कंफर्टेबल नहीं है पिलियन के लिए, कुशन नहीं है।
लेकिन वो कंफर्टेबल नहीं है और इतनी कुशन भी नहीं है उसमें,
और क्योंकि मैं खुद बैठ के देखा हूँ, हमारा एक ग्रुप है पूरा, इवन तीन चार ग्रुप में हम राइड करते रहते हैं संडेज वगैरह में। One of our group member is already that Interstellar. तो जब पीछे बैठे ना करीब पंद्रह बीस किलोमीटर की राइड कर रहे थे तो इट वाज लाइक कि नहीं यार अब उठ जाओ एक बार।
पेन होने लग गया बम <laughs> फिर।
हाँ, तो अब जब ये क्रूजिंग है और अगर वो उतना कंफर्ट पिलियन के लिए नहीं है तो फिर वो फ़ायदा नहीं हुआ।
हाँ, तो फिर फ़ायदा क्या हुआ?
तो और इसीलिए शायद पता नहीं touring seat is even not available with Royal Enfield.
वही पॉइंट है कि जब अगर आप नीचे का वेरिएंट लेते हैं तो लोग जो है वो they are searching for the touring seat और इवन द बैकरेस्ट, वो भी सब चीज़ें जो है थोड़ा सा इशू है पेयर पार्ट्स, ठीक है,
और फिर जब मैंने इसमें कैलकुलेशन किया, बिकॉज अल्टीमेटली जब आप एक्स शोरूम डिफरेंस देखेंगे दोनों का, इंटरस्टेलर एंड इसका, तो इट्स अराउंड फिफ्टीन थाउजेंड। अब फिफ्टीन थाउजेंड में आपको तीन एसेसरीज इसमें एड ऑन मिल जाती है, वो वर्थ हो जाता है ऑटोमेटिकली।
जो वर्थ है काफ़ी
इट्स जस्ट कि आपका कलर जो ऑप्शन उसमें वो इसमें नहीं है, जो इसमें वो
उसमें नहीं। इसमें आपको जो ड्यूअल कलर जो ऑप्शन मिल रही है ना ब्लू व्हाइट वाली, वो बेसिकली आपकी सेलेस्टियल का ही एक वो वेरिएंट का सेलेस्टियल ब्लू बोला जाता है इसको, बिकॉज ये इसी वेरिएंट में अवेलेबल है।
सेलेस्टियल ब्लू।
गुरदीप जी आप एक चीज और बताइए, अब जो हमारे साथ Interceptor 650 भी खड़ी है, जब आप लेने गए तो ऑब्वियसली ये दोनों डिफरेंट सेगमेंट्स की बाइक है, तो क्रूजर बाइक लेने का क्या रीजन था? इसको आपने टेस्ट ड्राइव लिया था, चला के देखा था, नहीं देखा था? अब हम जो है वो दोनों बाइक चला चुके हैं तो एक अच्छा डिफरेंस बता सकते हैं।
बिल्कुल मैंने चला के देखा था सर, इंटरसेप्टर भी चलाई, जीटी कॉन्टिनेंटल भी चलाई है,
बाकी Gurdeep Singh जी से पूछ, वो भी एक और इसका वेट जो आता है जीटी हाँ हाँ हाँ
एंटायर क्रोम में आता है, वो टॉप मॉडल आता है इसमें। बाइक बहुत ही अच्छी है, हमारे ग्रुप में कई लोग ओन भी करते हैं इंटरसेप्टर, इवन हमने ग्रुप में कई बार एक्सचेंज करके भी चलाई है बाइक्स अपनी।
चलाइए, ठीक है,
बाइक ने नो डाउट, बट प्रॉब्लम सिर्फ ये है कि ना before this I was owning a Classic 350, तो उसकी वजह से जो मुझे कंफर्ट का आदत है उसकी अंदर पोजीशन थोड़ा मेरा ना एग्रेसिव बन रहा, तो मुझे उससे थोड़ा और कंफर्टेबल ही चाहिए था, not that aggressive.
ये इसमें एग्रेसिव आता है, हाँ
I thought कि नहीं यार ये क्रूजिंग के फॉर्म में बेटर है, plus sometimes when you have to travel with your kid और विद योर वाइफ और इवन विद योर पेरेंट, तो इसके ऊपर में उनके लिए कंफर्ट भी ज़्यादा है, लॉन्गर सीट है कंपैरेटिवली, सो उनके साथ में भी जाना बेटर है।
काफ़ी अच्छा कंफर्ट,
प्लस हम थोड़ा सा क्रूजिंग वगैरह या लॉन्ग डिस्टेंस को आई वाज थिंकिंग कि थोड़ा प्लान ज़्यादा करेंगे, तो ये एक लेवल के बाद में आपका जो मुझे लगता है सर शोल्डर्स में एंड बैक में, because you are still at least you know not sitting ninety degree straight, so you are leaning ahead, तो थोड़ा सा जो है वो इशू आ सकता है।
पेन करने लगता है।
अदरवाइज भागने में और हैंडलिंग में this is better.
Ground clearance एक बहुत बड़ा पॉइंट है जो काफ़ी लोग बात करते हैं। हम उन सारे पॉइंट्स पे बात करेंगे जो चीज़ें प्लस माइनस दोनों हैं। इसकी Ground clearance अराउंड 170 के आसपास है, वो 134 टू बी एग्जैक्ट है।
135।
तो Ground clearance एक कंसर्न नहीं था अगर आप लॉन्ग टूर पे जाएंगे या ऑफ करेंगे या हिल्स पे भी जाते हैं तो वहाँ पर इशू नहीं था कि ये आराम से चली जाएगी।
यूजुअली तो सर देखिए लॉन्ग रोड्स पे और इवन सिटी रोड्स पे भी प्रॉब्लम नहीं है। प्रॉब्लम सिर्फ वहाँ पे आ सकती है जहाँ पे आपको बहुत अनइवन स्पीड ब्रेकर्स बना दिए जाते हैं, which are not done by the authorities but local village people.
local बना दिए जाते हैं, जो पॉइंटेड होते हैं बेसिकली।
तो उसके वजह से हाँ, क्योंकि वो अनइवन है, कोई उनका स्टैंडर्ड नहीं है। अब वो इतना ऊपर होता है तो देन देयर माइट बी अगर आप स्पीड पे ग्लाइड कर जाते हैं, उस पर कोई मार्किंग्स नहीं है तो आप दूर से कई बार नहीं भी पहचान पाते हो। तो अगर इफ यू नो कि आगे speed breaker and you have control the speed, if you are just doing slightly zigzag तो इजीली क्रॉस हो जाता है। लगने का चांस मैं नहीं कहूँगा कि जीरो है, बट मिनिमल है if you are riding it carefully in that location.
ये सेम चीज़ मैंने अपनी वीडियो में भी बताया था और मैंने भी फील किया था। एक तो इसका सस्पेंशन थोड़ा सा हार्ड है, स्टिफ में है, डिस्टेंस जो ट्रैवल करता है वो वो भी काफ़ी थोड़ा सा कम है, तो उस वजह से आपका क्या होता है कि सस्पेंशन का ट्रैवल पूरा नहीं होता है, जो नीचे लगने के चांसेस है वो मिनिमम हो जाते हैं। मैंने अपने वीडियो में भी यही बात करी है कि मैंने इसको इनफैक्ट कुछ ऐसे एरियाज में से भी निकाला जहाँ पर पॉट होल्स भी थे, ठीक ठाक गड्ढे थे और थोड़ी ऑफ रोडिंग रोड्स भी थी, वहाँ पर भी ये आराम से निकली, कोई आवाज़ नहीं है। हाँ, अगर आप बिल्कुल जंप करा के लेके जाएंगे, स्पीड से लेके जाएंगे तो फिर तो आराम लगेगी लगेगी, लेकिन अगर आप थोड़ा सा कॉन्शियस होकर चलाएंगे और थोड़ा आराम से निकालने की कोशिश करेंगे तो थोड़ा बहुत पॉट होल झेल जाएगी, कहीं नीचे नहीं लगेगी। और मेरे पूरे थ्रू आउट एक्सपीरियंस में एक बार भी ये बाइक नीचे नहीं लगी कहीं। सर आपके साथ कोई एक्सपीरियंस जहाँ नीचे कभी भी लगी हो?
नहीं सर, अभी तक तो मेरे पास ऐसा एक्सपीरियंस कभी आया नहीं लगने का। उसके पीछे और एक दो रीज़न और आ जाते हैं।
हाँ जी,
एक तो आगे का सस्पेंशन आपको स्टिफ होने के बावजूद कंफर्टेबल है बिकॉज ये अपसाइड डाउन है।
अपसाइड डाउन, हाँ फर्स्ट टाइम रॉयल एनफील्ड ने अपसाइड डाउन फोक्स यूज किए हैं।
शोवा का वो इसमें शॉकर दिया हुआ है, पीछे वाला जो सस्पेंशन अगर आप देखेंगे तो ये थोड़ा स्टिफ दिया है कि पीछे की वजह से वो जो लचक आती है ना ऑन शॉक, वो ये एब्जॉर्ब करेगा तो नहीं देगा।
तो बिल्कुल
अच्छा, अब उसके वजह से प्रॉब्लम क्या होती है कि जो बैठा हुआ पीछे उसको, बट इस सीट्स की वजह से वो हाँ वो जो है आपका कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होता है इशू।
पिलियन राइडर है, कुशन मिल जाता है, राइट।
ओवरऑल ठीक है, ग्लाइड करने के लिए बेटर है। अभी तक वो इशू फेस नहीं हुआ, बट मैं ये नहीं कहूँगा कि उसको केयरलेसली चलाना के कभी हो नहीं सकता, लगेगी लगेगी।
वो तो आप करेंगे तो फिर तो लगेगी लगेगी, ठीक।
अगर आप थोड़ा ध्यान से चला रहे हैं तो 135 इज़ ओके। मैं कहता था अगर 145 भी कर दिया होता तो फिर तो बहुत ही अच्छा।
फिर वही जो प्रॉपर इंजीनियरिंग है उसके हिसाब से वो सेंटर ऑफ ग्रेविटी देखनी पड़ती है।
सेंटर ऑफ ग्रेविटी उनको मेंटेन करना उतना हैवी बाइक है,
जो इसकी जो इवन की जो व्हील बेस है वो भी फिफ्टीन हंड्रेड एम एम है, तो उस हिसाब से जो है वो भी काफ़ी चीज़ें मैटर करती है।
राइट
और मेरे को एक, एक चीज़ जो सबसे ज़्यादा अच्छी और लगी इस बाइक में वो है आपकी जब जो फुट की जो प्लेसमेंट है, वो आप प्रॉपर क्रूजर बाइक में जो आगे की तरफ प्लेसमेंट होती है ना, वो आपकी बॉडी वेट को पीछे की तरफ धकेलती है, जो सर ने भी बताया, वो आपके पीछे की तरफ धकेलती है।
जी, एग्जैक्टली एग्जैक्टली
और उससे क्या रहता है कि आपका एक एंगल जो पोस्चर है वो काफ़ी स्ट्रेट रहता है, आपको यहाँ पर जो है वेट नहीं आता है।
जी।
इवन कि आपका सारा वेट है वो बैक, आपकी लोअर बैक पे ट्रांसफर हो जाता है।
इवन उस पर भी आपको इतना फील नहीं होगा because when you are sitting idle तो it's just like you are sitting on a sofa.
हाँ,
Sofa पे आप अगर दो घंटे तीन घंटे चार घंटे बैठे हैं तो you will not feel tired, and then उसके बाद आपने ब्रेक लिया and then you can go. तो ये it's not that aggressive.
Aggressive नहीं है।
ये आपको कहेगा कि आप 80 से 100 के ऊपर में 100 पे आप आराम से क्रूज करो और आराम से बैठे रहो, चलाते रहो। The only point is that you have to just pay attention on the road. और उसके थोड़े देर के बाद और फिर अगेन एज अ राइडर भी सजेस्ट किया और आपने डेढ़ दो घंटा चला लिया तो आपको ब्रेक देना ही देना चाहिए, even if you are a pro rider.
तो मैं नेक्स्ट यही आपसे पूछने वाला था कि एट अ स्ट्रेच आप कितना चला लेते हैं और उसके बाद आपकी ये रहती है कि इतने डिस्टेंस के बाद ब्रेक लेना ही लेना है,
मेरा ऐसा देखिए, अगर तो आप किलोमीटर वाइज चला रहे हैं तो करीब करीब डेढ़ घंटा, या आप ये मान लें करीब करीब नब्बे से सौ किलोमीटर, नब्बे से सौ किलोमीटर हो गया।
सौ किलोमीटर के आसपास।
उसके बाद में आपको ब्रेक लेना चाहिए क्योंकि बाइक को भी चाहिए रेस्ट और आपको भी चाहिए, वो भी हैवी इंजन है हीट अप हो जाता है, उसको भी अपना एक नॉर्मल वे में आने के लिए चाहिए then you also need some tea और कॉफी ब्रेक थोड़ा दें। आपने दस मिनट भी ब्रेक ले लिया that sufficient for both.
बिल्कुल ठीक है। प्रदीप जी, अब बात हीटअप की बात आपने की, तो हीटअप में बात करें तो इंजन की हीट कितनी है जो परेशान करती है basically specifically in the summer season, जहाँ पर ऑब्वियसली उसकी जो हीट है वो इतना बड़ा इंजन है, वो अपनी हीट तो थ्रो करेगा ही।
सर देखो हीट तो
हालांकि एयर कॉइल्ड और ऑयल कॉइल्ड दोनों है, ये हम जानते हैं, लेकिन स्टिल फिर भी एक हीट तो देखिए वो इंजन है, साढ़े छः सौ सीसी का इंजन है, मजाक नहीं है। नैनो में आता है छः सौ सीसी का इंजन, मैं बता दूँ आपको, तो आप खुद अंदाजा लगा लीजिए, गाड़ी में छः सौ सीसी का इंजन था जो भागती है अच्छी खासी, इसमें साढ़े छः सौ सीसी का इंजन है।
साढ़े छः सौ। प्रॉब्लम यही है सर कि एक्चुअली अगर आप इसको पाँच किलोमीटर भी चलाओगे तो बहुत अच्छी खासी हीट हो जाती है, so there is no doubt about that.
ठीक है,
अब पॉइंट सिर्फ ये है कि आपका जब पोजीशनिंग आ रही है ना, you are actually very close to engine, पूरा आप क्रॉस कर रहे हो।
हाँ बिल्कुल,
It's not like कि यहाँ पे तो आप बचे हुए हो, जब आप यहाँ पे हो तो आप from knee to your toe पूरा आप एक्सपोज हो इंजन के सामने।
बचे हुए हो,
पॉइंट सिर्फ यही है, जब आप सिटी में बहुत ज़्यादा टाइट ट्रैफिक में होगे तो आपको हीट फील होगी, ओवर हीट भी होता है।
वो ओवर हीट भी होता है because हवा नहीं लग रही है,
चलते हुए में आपको नहीं फील होगा because वो ठीक है अपना एयर की वजह से कूलिंग होता जाता है। इसलिए या, या तो अगर आपने सोचा मैं कैपरी या ऐसा कुछ पहन करके चलाऊंगा, that is not possible.
फिर तो चल जाओगे। <laughs> शॉर्ट्स पहन के मत चलाना भाई कभी, चप्पल पहन के।
Proper shoes या प्रॉपर, हाँ तो बिल्कुल ये प्रॉपर शूज़ में, और अगर जीन्स वगैरह में आप चला रहे हो या गियर के साथ में चला रहे हो, you will not feel that much. Normally तो बहुत अच्छा आपको फील होगा, एंड then उसके लिए नहीं है। अगर आप निक्कर पहन के कैपरी पहन के <laughs> मार्केट तक चलाना चाहते हो, this is not for that purpose.
तो अब आप सही सही से भून जाओगे आप तो।
बहुत ज़्यादा गर्मियों में तो, सर्दियों में अच्छा हीटर का काम करेगी आपके लिए, बट <laughs> गर्मियों में नहीं।
<laughs> ठीक है, बट स्पेसिफिकली एक और चीज़ कि एयर कॉइल्ड और एयर कूल्ड और ऑयल कूल्ड आपको ड्यूअल आपको कूलिंग सिस्टम इसमें मिलता है।
ड्यूअल आता
यहाँ पे प्रॉपर आपको रेडिएटर मिलता है और एयर कूल्ड भी रहेगा आपका, ऑयल कूल्ड भी रहेगा, सॉरी हाँ, और एयर कूल्ड भी और आपके रहेगा।
है। रेडिएटर आपका ऑयल कूल्ड है और एयर कूल्ड के लिए आपके फिन्स हैं तो
ठीक है, अब एक एक चीज़ और इसमें मैं बात करूंगा कि माइलेज वगैरह की हम बात करते हैं क्रूजर बाइक्स, हालांकि ये सुपर बाइक्स हैं, 650 सीसी इंजन है, माइलेज की बात कर सकते हैं
सर मैंने माइलेज अभी जब मैं अम्बाला से दिल्ली तक आया हूँ और उसके बाद जो मैंने यहाँ लोकली दिल्ली में भी चलाई है, मैंने कल इसका फ्यूल अप किया है और what I have calculated out based on to that, करीब करीब मुझे 24 के आसपास की इसकी माइलेज मिली है।
जो एक कंपनी क्लेम करती है,
कंपनी क्लेम करती है और अभी तो इसकी सर्विस भी नहीं हुई है, फर्स्ट सर्विस भी अब होएगी दो हफ्ते,
तो एक्सपेक्टेड है कि ये और ऊपर जाएगी।
सर्विस के बाद थोड़ी और स्मूथ होगी बाइक।
आपकी क्या स्पीड, टॉप स्पीड वगैरह कैसे रहती है जगह
सर जब मैंने अभी नई ली थी, I have followed the company norm, जो कंपनी कहती है कि एक एक घंटे के बाद आपको ब्रेक लो नई बाइक में, and don't go above 80 usually in the new bikes, because आपके नए इंजन में वेयर एंड टीयर होते ज़्यादा होंगे तो फिर वो लॉन्ग टर्म में आपको नुकसान करेगा। तो I just follow that part. वही उसी हिसाब से हम आए थे, we have followed 80 85, और एक घंटा डेढ़ घंटा सवा घंटा ऐसे ही टाइम में हमने दो या तीन ब्रेक लिए फ्रॉम अम्बाला टू दिल्ली, जो कि अराउंड सवा दो सौ किलोमीटर दो सौ बीस किलोमीटर करीब घर तक पड़ा था। बाइक वॉज ओके। और उसके बाद जो दिल्ली में चलाया बीच में एक दो बार राइड, ये होगी सर अभी करीब करीब 370 किलोमीटर।
अभी कितनी ओवरऑल चल चुकी है? तीन सौ। ठीक। एक और चीज़ जो मैंने जो पर्टिकुलरली मैं सुपर मीटियोर की बात करूं तो मैंने जो फेस की वो उसको भगाने से ज़्यादा जब आप इसको आराम से चलाते हैं ना एक अच्छे गियर पे फोर्थ फिफ्थ सिक्स गियर पे जब आप चलाते हैं और क्रूज करके फोर्टी फिफ्टी पे चलाते हैं खाली रोड ऑब्वियसली ट्रैफ़िक में नहीं खाली रोड पे तो एक एक अच्छी फील एक अच्छा मज़ा आता है आपको चलाने में।
सर बहुत अच्छी फील आती है। आई विल टेल यू कि आपको मन करेगा कि आप पचास पे भी सिक्स गियर लगा दो और ये मना नहीं करेगी।
हाँ लगा लेगी हाँ।
और सिक्स गियर पे आप फिर बैठे रहो बस आराम से चलाते रहो। इवन दिल्ली में भी अगर आप जा रहे हो just on to the outer ring road और ring road side if the traffic is moving और पचास की आपकी लिमिट भी है तो भी ये सिक्स गियर तक अचीव कर लेती हो।
सिक्स गियर पे चलेगी और टॉप स्पीड पे और टॉप गियर में ऑब्वियसली वो माइलेज आपको अच्छी देगी।
और ऐसा नहीं कि आपको लगेगा कि नहीं यार नॉक हो रही है या आपको डाउन करना है।
नहीं।
हाँ फिफ्टी से थोड़ा सा नीचे जाओगे तो certainly you like to go for fifth gear but ऐसा नहीं कि आपको तीसरे गियर पे या दूसरे गियर पे गाड़ी चलानी पड़े।
forty forty four forty कुल मिला के अगर हम टेक्निकल इसमें बात करें तो लो एंड टॉक बहुत ज़बरदस्त है।
बहुत अच्छा बहुत
लो एंड टॉक आपको इतना अच्छा मिलेगा कि आप कम स्पीड में हाई गियर पे चल, चल सकते हैं आराम से।
अच्छा।
नॉकिंग नहीं करेगी बिल्कुल भी। और इनफैक्ट 50 से लेकर 150 तक की स्पीड जो है वो आप सिंगल गियर पे निकाल सकते हैं। तो चेंज करने की
एग्जैक्ट तो आपको वो चेंज करने की ज़रूरत ही नहीं है। This is what is the purpose of cruiser आप बैठे हो ना, आपको गियर चेंज करना ना क्लच पे हाथ लगाना जस्ट आप रेस को लिया अपना, जो भी आपने स्पीड सेट कर ली based on to the terrain you are travelling on और उसके बेस पे आप चलते गए।
अब थोड़ा सा अब ऑफ़ टॉपिक जाते हैं सुपर मीटियोर से और आते हैं अपनी Interceptor 650 पे। तो गुरदीप जी, आप, आपने जो है, हमारा जो वीडियो का पॉइंट था वो यहाँ पर ये भी था क्योंकि हमारे पास रॉयल इनफील्ड से Interceptor 650 आ रखी है, हम इसको चला रहे हैं और बाई चांस की बात है, हमारा प्रोग्राम बना गुरदीप जी जी के साथ के भाई आप अपनी बाइक लेके आइए रिव्यू के लिए। एक पॉइंट बना कि ठीक है, हम आप Interceptor 650 भी चलाइए और एक अपना फीडबैक शेयर कीजिए, आपका क्या मानना है? बिकॉज़ आपने ऑलरेडी उसको चला लिया ठीक ठाक, टेस्ट राइड इसकी भी ली थी, आपने रीजन भी बता दिया कि क्यों इसको रिजेक्ट किया और उसको लिया, बट स्टिल मतलब इसमें क्या खासियत और क्या चीजें लगी, परफॉर्मेंस वाइज, पुश वाइज कैसा लगा?
ये सर ये बाइक मतलब आप ये मान के चलिए उससे करीब करीब दो तीस चालीस किलो
चालीस kilo to be exact forty K G हाँ क्या फ़र्क है।
forty के जी हल्की है। और वो फील होता है when you are actually riding it in city ये एक्चुअल में सिटी बाइक मुझे ज़्यादा लगती है और side of sort of a racer and roadster जिसको हम बोल देते हैं, इसके अंदर में आपको वो वेट कम होने की वजह से आपको वो एडवांटेज भी मिलता है।
हम्म। हैंडलिंग थोड़ा बेटर हो जाती है और उसमें ना, उसमें थोड़ा हैंडलिंग का एक रहता है, अगर आप स्पीड थोड़ा सिटी में चल रहे हैं, ट्रैफिक में अगर आप आपको निकलना है, हाँ
हैंडलिंग थोड़ा बेटर हो जाता है। उसको हाँ उसको आप उसको आप गाड़ी की तरह चलाओगे कि आप सर्टन लेन चेंजेस नहीं करोगे।
नहीं कर सकते,
यू आर अगर एक के पीछे एक को आपको देखना है इधर उधर नहीं है देन स्लाइटली आप बड़े प्यार से लेन लेन चेंज करोगे दिस दिस विल गो. ये आप देख करके आपको जरा सा भी लगता है कि हाँ गैप है and you need to change the lane, you can immediately change, ये आपको रेस्पॉन्ड उस हिसाब से करेगा।
करेगी।
वो वेट का बहुत बड़ा फैक्टर आ जाता है, ऑब्वियसली आ जाता है। और प्लस उसका व्हील बेस भी देख एग्जैक्टली तो जब व्हील बेस ज़्यादा है तो वो बाइक उतना ही टाइम भी लेगी रिस्पॉन्ड करने में, और रेडियस भी उसका टर्निंग रेडियस भी ज़्यादा आएगा।
तो ये फोर्टीन हंड्रेड है, वो फिफ्टीन फिफ्टीन हंड्रेड है, लेगी, हाँ हम्म। ज़्यादा है इसका तो खैर, इसका तो खैर काफ़ी ज़्यादा है, आप इसको आराम से मोड़ नहीं सकते।
हाँ तो ये चीज़ मुझे इसमें फील हुआ कि आपका सिटी के हिसाब से राइडिंग अगर आपको ज़्यादा है तो this is much better with same engine, और वही इंजन इसमें परफॉर्म बेटर करेगा।
हाँ। हाँ।
कम वेट की वजह से पावर टू टॉर्क रेशो अच्छा देगा, तो आपको हो सकता है माइलेज भी एक दो लीटर के किलोमीटर के ज़्यादा मिले।
माइलेज तो मोर और लेस ऑलमोस्ट सिमिलर है। अच्छा एक चीज़ और बताइए गुरदीप, जो आप बता रहे थे कि इसके इंजन में सेम होने के बावजूद भी एक डिफरेंस है, वो डिफरेंस आप बताइए।
हम्म। तो देखिए डिफरेंस जो आता है आपका इसके अंदर में engine I think point five N M torque ज़्यादा रखा हुआ है, ट्यूनिंग डिफरेंट है दोनों की। प्लस इसका जो इंजन आता है ये आता है आपका inline twin और वो आता है पैरेलल ट्विन और बेसिकली दोनों को स्ट्रेट ट्विन कहा जाता है बट इनलाइन का फ़र्क हो जाता है यूजुअली कि आपका जो दो पिस्टन्स हैं वो 180 डिग्री पे स्पार्क प्लग होता है, वो उनको स्पार्क करता है कंबशन 180 पे होने से पहले एक जाएगा, दूसरा ऊपर रेस्ट पे होगा देन दूसरा जाएगा रेस्ट पे होगा।
Inline twin parallel
उसमें दोनों आपके डाउन जाएँगे, दोनों अप जाएँगे।
parallel है।
तो वो थोड़ा सा आजकल नई बाइक्स में यूज़ होने लगा है पैरेलल एंड इसके अंदर में इनलाइन होने लगा। तो यूजुअली अगर आप कभी फील करना चाहोगे when you will be starting अब जब दोनों साइलेंसर से you will feel out the exhaust आपको वन बाय वन आएगा। उसमें दोनों एग्जॉस्ट में आपको इकट्ठा है।
इक्वल आएगा। तो ये ये एक बहुत बहुत सही पॉइंट बताया।
हाँ तो ये उसका और इसका अपना टेक्नोलॉजी इंजीनियर्स ने अपना कुछ सोचा होगा then they have to just tune it ये ज़्यादा टॉर्की है ये point five N M torquey है।
ज़्यादा टॉर्की कौन सा है? ये ज़्यादा torque ऑन पेपर्स नहीं वैसे इन रियल प्रैक्टिकल
वैसे भी आएगा सर बिकॉज़ वेट की वजह से आपको फ़र्क आ जाएगा ना।
हाँ।
If the same engine is being putting up आप फोर्टी के लेस में और फोर्टी के हम बात करें बट अब रेशो बात करेंगे from two forty to forty K तो बहुत बड़ी रेशो है डिफरेंस है।
वो काफ़ी फ़र्क पड़ जाता है। हाँ।
तो दोनों अपनी अपनी जगह पे हैं, पर सबकी अपनी अपनी चॉइस हो सकती है।
चॉइस है।
हाँ।
सब्जेक्टिव टू द डिज़ाइन कई लोगों को डिज़ाइन पसंद आता है, कई लोगों को इस तरह की रोडस्टर बोल दें कैफ़े रेसर बोल दें, इस तरह की बाइक्स पसंद आती हैं और कुछ लोगों को क्रूजर बाइक पसंद आती है।
एग्जैक्ट
मेरी पर्सनल चॉइस अगेन क्रूजर की तरफ़ जाएगी बिकॉज़ ना कंफर्ट ज़्यादा है। तो I I generally opt for the comfort things जो उसमें ज़्यादा कंफर्ट रहता है। और लेकिन इसमें एक जो बिल्कुल ही अनडाउटली जो एक डिफरेंस है वो अगेन चार्ज जो इनिशियल पुश है वो इसमें ज़्यादा है।
हम्म।
आप जब जैसी बाइक को गियर में डाल के जब उठाते हैं तो आपको एक ज़बरदस्त टॉर्क मिलता है, एक जो पुश बैक मिलता है ना वो इसमें ज़्यादा मिलता है।
इसमें थोड़ा सा एक और कंसर्न है मुझे।
हाँ।
इसमें अगर आप देखेंगे तो आपके शॉकर जो है ना, ये गैस फ़ील्ड वाले होते हैं।
गैस फ़ील्ड वाले हाँ।
तो it gives you better suspension and pillion का कंफर्ट उसके अंदर में ना नॉर्मल आपके शॉकर्स हैं।
hmm. हम्म। पॉइंट है ना उनका इसलिए रखा गया।
इसीलिए रखा हुआ और प्लस उसका बस वो सीट की वजह से कुछ नहीं बट सीट इसकी भी बहुत कुछ नहीं
नहीं ये हमने एक्सपीरियंस किया है ये पेन करती है थोड़ी देर बाद।
कर जाएगी।
हाँ ये touring सीट इस पर लगवानी पड़ेगी नहीं तो ये आपके लिए
वैसे तो इसमें ना सिंगल आती है, वो पाउल आ जाता है पीछे। चीज़ और है इसके अंदर में। इसका ये जो आप देख रहे हैं ना ब्रेक फ्लूड ये इसका ठीक लोकेशन पे है विच इज़ हिडन है ना?
हम्म।
ये आपका कुछ भी साइड का नो जब आप रोड पे चल रहे हो, पत्थर है, कुछ है तो ये सेफ़ है प्लास्टिक है सेफ़ वहाँ पे वो बहुत एक्सपोज्ड है।
वहाँ पे आपका विजिबल है। एक्सपोज है।
इसमें यहाँ पे है, देखिए it's just in the front कुछ भी सामने से आया तो आपको इसकी सिक्योरिटी देनी देनी। अब वो एसेसरी में आता है। बेटर इसकी इसको कहीं थोड़ा और हिडन करके अंदर में या कहीं ऐसी जगह पे उसको फिक्स करा जाता है कि at least it would have been safe because ये क्रिटिकल इशू है ब्रेक्स की वजह से।
एक और चीज़ है जो हिडन है और वो हिडन नहीं होनी चाहिए थी इसका यूएसबी पोर्ट।
हाँ वो सीरियसली वो यूटिलाइज हो ही नहीं सकता आपका।
अच्छा वो तरीका वही है लोगों ने जो किया है वायर को एक्सटेंडेड वायर लगा के कर रहे हैं।
बस एक्सटेंड एक्सटेंड एक्सटेंड
बट अगेन वो वो वाला फील नहीं है। जैसे अब वहाँ पे जो दिया गया ना वो नीचे दिया गया है वो काफ़ी सेफ़ पोजीशन है।
नहीं है। होना भी चाहिए। आपको ऐसा नहीं कि बारिश की वजह से के नीचे है वो तो हिडन बहुत अच्छी है एग्जैक्टली इसका पर्पज़ वो बताते हैं कि नहीं, बारिश की वजह से ख़राब हो जाते है इसके अंदर है बट यहाँ भी होगा कैपिंग है तो ऐसा इशू नहीं है।
और उसके ऊपर जो कैपिंग है वो बहुत प्रॉपर है कोई दिक्कत नहीं है उसमें। अगर ऐसा है तो इसका मतलब ये हुआ कि वहाँ पे होने के लिए दे रहे हैं खराब होने के लिए दे रहे हैं।
एग्जैक्टली यहाँ पे लॉजिक ही नहीं है ना ना तो पर्सन कोई जेब में रख करके चलाएगा if somebody has to put it up वो यहाँ पे लगाएगा या एग्जैक्टली या टैंक बैग लगाएगा।
या फिर टैंक बैग लगाएगा।
टैंक बैग भी लगाएगा तो चलो यहाँ से आपका केबल निकल गया, लग गया।
वो दिख रहा है वो वो थोड़ा सा आपकी लुक में एक, मतलब अजीब लगेगा तार निकलती हुई दिखाई दे रही है।
खराब कर देगा ना। प्लस टैंक बैग क्या होता है, वो मैग्नेटिक बैग हुआ है या आपके बेल्ट हुए हैं तो वो कुछ ना कुछ तो स्क्रैच डालेगा आपके बॉडी तो लॉजिक बना नहीं है should have been here ultimate
तो इनफैक्ट मैंने जो एक्सपीरियंस किया जब इंटरसेप्टर में तो उसका यूएसबी पोर्ट बहुत क्लियर है आपको दिखा देते हैं।
होना भी चाहिए।
यहाँ पर बहुत बहुत अच्छी जगह पे उन्होंने प्लेस किया गया, हमने पिछले वीडियो में भी दिखाया था। और आप कैपिंग देखिए प्रॉपर बहुत अच्छे से कैपिंग की गई है, मतलब स्प्रिंग के साथ कैपिंग है, ऐसा नहीं है कि खुला ही रह जाएगा वो और वहाँ पे पानी वानी जाने का डर है।
हम्म।
बट ठीक है, मतलब आप बारिश में तो फ़ोन भी चार्ज नहीं करेंगे, तो चार्ज तो तभी करेंगे जब आपको वो आइडियल कंडीशन रहेगी।
नहीं करेंगे एग्जैक्टली।
और
और चार्जिंग आप पूरी continuous hundred percent riding time पे कर भी नहीं रहे
कर भी नहीं रहे ना, आपको तो थोड़े, आपको तो इमरजेंसी में चाहिए।
इमरजेंसी में चाहिए या जब आपको लग रहा है कि नहीं आपकी बैटरी ज़्यादा डाउन है and if you just need it for GPS तो आप उसको कनेक्ट कर रहे हैं, लगा रहे हैं।
हाँ, बेसिकली रीजन जीपीएस है, क्योंकि एक तो एक और जो बहुत बड़ा डिफरेंस पॉइंट को छोड़ दिया वो है नेविगेशन ट्रिपिंग मीटर। अब यहाँ पर आपको ट्रिपिंग मीटर आता है जो हमने लास्ट वीडियो में भी अपना बताया था, और वो बहुत यूजफुल चीज है बहुत। और सबसे अच्छी चीज मुझे पता है गुरदीप जी इसमें क्या लगी, कनेक्टिविटी इसकी विद इन सेकेंड्स है।
हम्म। विद इन सेकेंड्स है सर।
मतलब इतना इजी टू कनेक्ट था कि हमें कोई किसी तरह की कोई हैसल नहीं हुई कि भैया अब ये ब्लूटूथ का कनेक्टिंग इशू है या कनेक्ट नहीं हो रहा, विद इन अ सेकंड कनेक्ट होता है। नेविगेशन बहुत प्रॉपर है, बहुत अच्छे से चलता है।
नेविगेशन प्रॉपर है, उसमें आपको एटलीस्ट जो आपको बता रहा है नेविगेशन लेफ्ट लेना राइट लेना कितने मीटर के बाद लेना, that is quite precise because वो गूगल से लिंक्ड है डायरेक्टली। तो गूगल अगर प्रिसाइज रहेगा तो ये भी रहेगा।
हाँ, उसके बाद नेक्स्ट भी बताता है, उस रोड के अलावा की नेक्स्ट रोड भी बताता है।
और सेकेंडली next exactly it tells you कि उसके बाद आपको कितने मीटर बाद आपको इमीडिएट टर्न दूसरा भी लेना है, so that you should be pre prepared turn लेने के बाद में।
हाँ, सो वो वो पॉइंट यहाँ पर मिस हो जाता है बिकॉज यहाँ पर आपको ट्रिपिंग मीटर नहीं मिलता है, किसी भी वेरिएंट में नहीं मिलता है, तो आपको नेविगेशन के लिए मोबाइल लगाना ही पड़ेगा। और वो ही फिर रीजन बनता है कि आपको फिर मोबाइल होल्डर जैसे कि हमने अभी फिलहाल लगा रखा है, और फिर वहाँ से यूएसबी पे चार्ज करके आप अपना मोबाइल पे, क्योंकि नेविगेशन ऑब्वियसली चलेगा कंटिन्यूसली तो आपकी बैटरी भी खाएगा। ये बहुत ऐसे छोटी छोटी चीज़ें हैं,
If you will see वो अभी ऑटोमेटिकली स्टार्ट हो जाएगा। If I just put up the navigation through Royal Enfield app, उसको नेविगेट करने के बाद में now it gets connect और अभी वो उसका शुरू हो जाता है।
उसने रास्ता बताना शुरू कर दिया। नहीं, ये ये बहुत बहुत अच्छी जो है मेरे की, मुझे लगता है ये वाला फीचर जो है वो सारी बाइक्स में आना चाहिए। ट्रिपिंग मीटर एक एक्स्ट्रा मीटर या इसी में ही। अच्छा एक और चीज़ है, उसमें इन्फॉर्मेशन जो है आपके नॉर्मल मीटर में भी कम आ रही है। उसमें आपको एक तो गियर शिफ्ट इंडिकेटर नहीं आ रहा है, हाँ पूरा एनालॉग है।
पूरा एनालॉग है ना, छोटा सा डिजिटल आता है।
आपको फ्यूल फ्यूल का तो मिल रहा है, डेट नहीं मिल रही है। आपको ट्रिपिंग मीटर है, डेट आती है, हाँ सॉरी टाइम आता है, टाइम आता है उसमें तो टाइम भी नहीं आता है।
डेट तो खैर इसमें भी नहीं आएगी, इसमें आपको टाइम आएगा, टाइम नहीं आएगा।
तो उसमें सेमी डिजिटल मिलता है आपको, इसमें आपको स्पीडोमीटर है वो एनालॉग में है, बाकी बहुत सारी इन्फॉर्मेशन आपको डिजिटली मिल जाती है।
और इसके अंदर में आपका जो विजन है डिजिटल कंसोल का भी, वो इवन इन हार्श सनलाइट भी बहुत क्लियर है,
बहुत बहुत अच्छा रहता है, बहुत अच्छी विजिबिलिटी रहती है। प्रॉपर जो डे लाइट रहती है, जब आपका एक्सट्रीम सन रहता है उसमें भी विजिबिलिटी पूरी रहती है।
पूरी रहती
और नाइट में तो एलईडी का उसका जो थ्रो है, जो लाइट है वो इतनी प्यारी है, आप नाइट में देखेंगे तो आपको मतलब लगेगा कि किसी ने बल्ब जगा दिया हो।
हाँ, वो अलग ही व्यू एग्जैक्टली।
और वो थ्रो आपके एलईडी हेडलैम्प्स और उसमें भी दिखाई देता है, उसका थ्रो बहुत अच्छा है, जो आपको इंटरसेप्टर में भी मिल जाएगी, आपको एलईडी हेडलैम्प मिल जाएगा, और टेल लैम्प आपको अगेन फिर वही हेलोजन ही है इसमें, उसमें बाकी और क्रोम एलिमेंट बहुत ज़्यादा है जो अगेन उसके टॉप वेरिएंट में कम आता है।
हम्म।
इसके टॉप वेरिएंट में आपको ये जितना भी आप क्रोम देख रहे हैं ये हट जाता है, मैट ब्लैक हो जाता है। इसके जो स्पोक्स व्हील है वो आपको एलॉयज में कन्वर्ट हो जाते हैं, ग्रे मैट एलॉयज मिलते हैं। एटीन इंचेस ही टायर होते हैं, इसका आपको नाइनटीन इंचेस फ्रंट मिलता है और सिक्सटीन इंचेस रियर टायर मिलता है। इसमें आगे फ्रंट और बैक दोनों एटीन इंचेस है। इसका डिस्क ज़्यादा बड़ा है, इसका थ्री ट्वेंटी एम का डिस्क फ्रंट है और थ्री हंड्रेड बैक है।
और थ्री हंड्रेड का
इसमें ऑलमोस्ट मेरे ख्याल से टू एटी थ्री हंड्रेड दोनों फ्रंट और बैक सेम है। रियर व्यू मिरर दोनों के सेम है, जो इशू उसमें है वही इसमें है। आपका पूरा व्यू नहीं आता है, कई बार आपके शोल्डर बीच में आ जाते हैं तो वो थोड़ा सा दिक्कत रहती है। गुरदीप जी आपको रहती है दिक्कत?
वो बाय डिफ़ॉल्ट प्रॉब्लम है।
आपको रहती है सर ये दिक्कत थोड़ा सा व्यू का
रहेगा सर, थोड़ा तो पोर्शन आपका इतना पोर्शन शोल्डर का हमेशा बीच में रहेगा।
बीच में रहेगा, थोड़े छोटे हैं शीशे थोड़े और बाकी लेकिन जो क्रोम दिया है ना ये अच्छा लग रहा है, फिनिशिंग अच्छा है,
हाँ। बट फिनिशिंग अच्छा और दूसरा चीज़ इनका ये अच्छा हो गया कि जैसे पहले अपना क्लासिक में और जो प्रीवियस वर्जन में ना वाइब्रेशंस आते थे तो इवन जो दिखता है वो भी नहीं दिखता था बट इनमें ये स्टेबल है।
बहुत ज़्यादा थे। वाइब्रेशन की एक बहुत अच्छी बात की जो हम लोगों ने अपने हर वीडियो में की है। अब ये आप इसको पॉजिटिव में काउंट कर सकते हैं, लेकिन रॉयल एनफील्ड चलाने के बाद ये दोनों बाइक आपको लगेगा नहीं आप रॉयल एनफील्ड चला रहे हो, तो ये ये नेगेटिव में नहीं है, पॉजिटिव में, बिकॉज़ पुरानी जो रॉयल एनफील्ड थी वो जानते हैं।
एग्जैक्टली
हमारे साथ गुरदीप जी है और मंजीत ने भी रॉयल एनफील्ड चला रखी है, तो वाइब्रेशन तो रॉयल एनफील्ड में कॉमन थी,
वाइब्रेशंस थी या उसको कह लें कि वो उसकी जीन में था, तभी आपको लगता है कि आप बुलेट चला रहे हो, बुलेट चला रहे हो, क्योंकि वो फिर वो भगाने के लिए नहीं थी।
जीन में था, लोग उसके यूज टू थे, हैबिचुअल थे। हाँ हाँ, वो पचास साठ के ऊपर तो ऐसे ही हिलती थी।
वो आपका पचास साठ पे आप चलाओ और पचास साठ में उसका बस मज़ा लो, उसमें आप वो हवा से बात नहीं करोगे, आप बाइक से बात कर रहे हो।
यहाँ पर आप इसको हंड्रेड वन ट्वेंटी भी ले जाओ, वन थर्टी ले जाओ।
यहाँ हाँ एग्जैक्टली अब ये थोड़ा मॉडर्न कर दिया है विद सम रेट्रो और जी बहुत डिफरेंस रिफाइनमेंट में बहुत डिफरेंस है पूरा चेसी और उस इवन जो रीबॉर्न है उसमें भी तो चेसी कम्प्लीटली चेंज है।
आपने तो दोनों चलाई है सर, तो कितना डिफरेंस है दोनों में? रिफाइनमेंट में बात करें तो ज़मीन आसमान का फ़र्क है।
इवन इंजन वगैरह जे प्लेटफॉर्म हो गया वाइब्रेशंस ऑलमोस्ट नलीफाई हो गई।
नलीफाई कर। इनफैक्ट अगर हम इसकी इंटरसेप्टर की जो पुरानी इंटरसेप्टर जो फर्स्ट वेरिएंट था और ये वाली बात करें ना, उसमें अगर आप दोनों एक साथ चलाओगे आपको इसी में डिफरेंस बहुत ज़्यादा दिख जाएगा।
बहुत आ जाएगा बहुत साइलेंट लग रही है सर।
बहुत साइलेंट,
अभी चलाई है उसके बाद तो मतलब ऐसे जस्ट बहुत साइलेंट है ग्लाइड कर रही है। आप जो मांग रही है रेस देते जाओ।
रेस देते जाओ, कंट्रोल करना कई बार मुश्किल हो जाता है, तो कंट्रोल करके चलाना थोड़ा मुश्किल है।
रोकना पड़ता है भाई रुक जाओ।
और इनफैक्ट आपको अपनी सेफ्टी पहले रखनी है तो हमेशा बाइक जो है वो अपने स्पीड लिमिट्स में ही चलाएं।
एग्जैक्टली
इनमें तो बहुत दम है, आपको अपना देखना है कि आप किस कंडीशन में चला रहे हैं, तो ज़रूरत नहीं है ना उसकी।
वो इसलिए स्पीडोमीटर होता है नहीं तो कंपनी हटा देती है वो भी।
हमने जिस पॉइंट से शुरू किया था वो उस पॉइंट पे वापस आ गए। हमने बात की थी कि ये दोनों इंजन जो है वो धमाकेदार और बढ़िया इंजन है, और वही पॉइंट पे हमने खत्म किया है कि इनकी तो अपनी लिमिट है नहीं, लिमिट आपको सेट करनी पड़ेगी जब आप इसके ऊपर, इसीलिए आप ऊपर चढ़ के बैठ रहे हैं कि आप कंट्रोल करेंगे, ये आपको कंट्रोल नहीं करेगी, आपको इसको कंट्रोल करना है।
राइट
इसी नोट के साथ वीडियो को यहाँ पे कंक्लूड करते हैं। गुरदीप जी आप कुछ पॉइंट ऐड करना चाहेंगे जो रह गया हो, कुछ ऐसी चीज़ जो आप मेंशन करना चाह रहे हैं?
I don't think sir more or less तो इसमें डिस्कशन आ ही गया है। बस यही है कि आपको राइडिंग करते time when you are riding such a heavy bike better is कि आप अपना एक मिनिमम गियर के साथ में मिनिमम राइडिंग गियर ज़रूर लें।
राइडिंग गियर्स ज़रूर ले यार। हाँ बिल्कुल नहीं,
अगर आप जैकेट वगैरह पे नहीं जाना चाहते हैं, जो गर्मी वगैरह में बहुत ज़्यादा है तो एटलीस्ट आपके elbow guard knee guard gloves
नी गार्ड, नी कैप्स वगैरह जो रहती रहे। इनफैक्ट आजकल तो मैश वाले आ गए हैं, वो मैश वाले आप ले सकते हैं जिसमें वेंटिलेशन काफ़ी अच्छा रहता है। तो राइडिंग गियर्स इन बाइक्स के साथ मस्ट है। आप अगर थोड़ा भी डिस्टेंस रोज का ट्रैवल कर रहे हैं और हाईवे पे हैं या अच्छी स्पीड पे चला रहे हैं तो विदाउट राइडिंग गियर्स अपनी हेलमेट्स वगैरह या अपने जो सपोर्टिंग गार्ड्स वगैरह उनके बिना ड्राइव ना करें। इनफैक्ट गुरदीप जी ने जैसे अपने स्टार्टिंग में बताया था कि वो काफ़ी ग्रुप्स में है तो उनको अच्छे से आइडिया है। सर कुछ और मतलब जैसे क्या क्या प्रिकॉशंस ले सकते
जी। सर हमारा राइडिंग ग्रुप हमारे राइडिंग ग्रुप में जो भी पार्टिसिपेट करता है उसके लिए सबसे पहले मैंडेटरी होता है when we plan up ride चेक पॉइंट रहता है कि आपके पास में ये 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 राइडिंग गियर्स होने चाहिए।
कि चेक पॉइंट्स रहते हैं कि ये होना चाहिए। बहुत अच्छी बात है।
Royal Enfield are for man वही बोल जाता है not for boys तो जब आप मैन की तरह तो you should behave like a mature तो मैच्योरिटी उसी में है जब आप खुद एक एग्जांपल सेट कर रहे हो और दूसरे अगर आपको कोई देख रहे हैं तो वो भी फिर उसी से इंस्पायर
Not for boys हाँ मैच्योर और इसका मतलब ये नहीं है कि आप 300 की स्पीड टच कर रहे हैं 200 की स्पीड टच कर रहे हैं। बाइक्स की कैपेबिलिटी बहुत है, लेकिन अगर ये ना आपको जो है वो थोड़ा सा तरीके से चलाना है, इसको सेफ्टी को हमेशा ध्यान में रखिए। अगर आप फोर व्हीलर ड्राइव कर रहे हैं तो सीट बेल्ट ज़रूर पहनिए, अगर आप टू व्हीलर ड्राइव कर रहे हैं तो अपने राइडिंग गियर्स, हेलमेट्स जो भी आप पहन सकते हैं वो ज़रूर कीजिए, because safety हमेशा इंपॉर्टेंट है।
exact
आप हैं तो फिर ये सारी चीज़ें हैं।
exactly that's thank you sir thanks sir.
ठीक है sir, thank you so much sir, thanks for coming again. ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट पे ज़रूर बताइए, और ये Comparison video के साथ आप और किस बाइक का वीडियो देखना चाहते हैं तो दैट हम भी वो बाइक है या व्हीकल आपके लिए इक्विप करेंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.